हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं जो जुड़ा हुआ है एक्स सर्विसमैन साथियों से। देखिए, टॉपिक है PMR, प्री मैच्योर रिटायरमेंट। देखिए, ये टॉपिक इतना बड़ा है कि इसकी वजह से बहुत सारे एक्स सर्विसमैन ऐसे हैं जिनको देखिए अपनी पेंशन पर सही रूप से मिलने वाला लाभ नहीं मिल पा रहा है। तो आखिर PMR का मुद्दा क्या है, PMR की परिभाषा क्या है, कब से लागू होगा और आखिर onerankonepension जो रिवीजन हुआ है 1 जुलाई 2019 से, उससे इसको वंचित क्यों रखा गया है, ये सारी बातें अपने इस वीडियो में जानने को मिलेंगी। देखिए, मैं आपको आरटीआई का जवाब भी दिखाऊंगा, रक्षा मंत्रालय का लेटर भी दिखाऊंगा, एयर हेडक्वार्टर का जो रिप्लाई आया आरटीआई का वो भी दिखाऊंगा, जिसके आधार पर हम पूरी तरह से विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे प्री मैच्योर रिटायरमेंट को लेकर। तो शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, जैसा मैं अपने हर वीडियो में बोलता हूं, देखिए आपके लाइक करने से हमें एनर्जी मिलती है। तो देखिए वीडियो लाइक ज़रूर करें, क्योंकि देखिए वीडियो पर व्यूज़ काफ़ी आ रहे हैं लेकिन लाइक उतने नहीं आ रहे हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और लाइक भी ज़रूर करें। देखिए, आप सभी को पता है कि जो 4 जनवरी 2023 का नोटिफिकेशन था, या मैं कहूँ circular 666 था, उसमें एक लाइन लिखी गई थी, आपने देखी होगी, the armed forces personnel who retired up to 30 June 2019 excluding premature retired यानी PMR with effect from 1 जुलाई 2014, यानी 1 जुलाई 2014 के बाद वाले जो भी प्रीमैच्योर रिटायर्ड हैं उनको orop का लाभ नहीं मिलेगा, उनको इसके अंदर कवर नहीं किया जाएगा। आप यहाँ पर जो लेटर है वो भी देख सकते हैं। यहाँ पर personnel who opt to get discharge with effect from 1 July 2014 on और आफ्टर 1 जुलाई 2014 on their own request under rule 13311B, 13321B, 13334 और army rule 16B of the army rule 1954 और इक्विवेलेंट अगर नेवी और एयरफोर्स की बात भी करें तो will not be entitled to get benefit of the orop। तो देखिए, जब से ये लाइन पढ़ी उसके बाद में देखिए बहुत ज़्यादा बवाल शुरू हो जाता है। लेकिन यहाँ पर देखिए एक मैं आपको आगे चल के बताऊंगा थोड़ा सा, आप देख सकते हैं ये 23 अक्टूबर 2017 का एक लेटर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए ये लेटर कहाँ से जारी किया गया है, integrated headquarter of MOD army adjutant general branch की तरफ से ये लेटर जारी किया गया है। इस लेटर में हेडक्वार्टर 101 एरिया को ये लेटर को भेजा गया है और नीचे देखेंगे आप तो कॉपी टू DIAV भी है। Applicability of OROP to premature retirees. तो देखिए 2017 के जो लेटर में है, क्योंकि यहाँ पर लेटर का रेफरेंस दिया गया है 7 नवंबर 2015, जिसमें देखिए डेफिनेशन दी गई थी कि ये, ये जो रूल्स हैं इसके अंतर्गत रिटायरमेंट होने वालों को जो है PMR बोला जाएगा। फिर 14 दिसंबर 2015 और 6 जून 2017 ये रेफरेंस यहाँ पर दिए गए। Reference DIAV letter number जो आप देख सकते हैं 25 जुलाई 2017 का है। तो देखिए क्या जवाब दिया गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं, as per above mentioned government of India letters, personnel who opt to get discharge 7 November 2015 onwards, यानी 7 नवंबर 2015 के बाद जो भी यहाँ पर डिस्चार्ज होंगे अंडर, अगर आप देखें and on their own request under rule, जो रूल्स मैंने आपको बताए थे 13.311B, 13.321B, 13.334 और रूल 16B ऑफ आर्मी रूल 1954, ये देखिए are not entitled to the benefits of OROP scheme. तो यहाँ पर साफ-साफ ये बताया गया था कि 7 नवंबर 2015 के बाद जो भी PMR यानी ओन रिक्वेस्ट पर रिटायरमेंट होंगे उनको onerankonepension का जो स्कीम है उसके बेनिफिट नहीं दिए जाएंगे। तो देखिए अभी इन्होंने जो डाला 1 जुलाई 2014 से ही डाल दिया, जबकि यहाँ पर आप देख सकते हैं रक्षा मंत्रालय का ही लेटर है जो कह रहा है कि 7 नवंबर 2015 के बाद वालों को नहीं मिलेगा। अब उन्होंने जो सर्कुलर नंबर 666 जारी किया उसमें उन्होंने बोला कि देखिए भैया यहाँ पर 1 जुलाई 2014 के बाद से ही नहीं मिलेगा। तो देखिए ये पूरी तरह से अपने ही लेटर का, अपने ही कॉरेस्पॉन्डेंस का कह सकते हैं मजाक उड़ाना है। और भी आगे चलेंगे, मैं आपको बहुत सारी चीज़ें आज दिखाने वाला हूँ। देखिए अगर हम बात करें प्राइम मिनिस्टर, जो उस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट थे श्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने भी देखिए बोला था, रक्षा मंत्री जी ने भी बोला था कि अगर onerankonepension का बेनिफिट मिलेगा तो सबसे पहले जो है हमारे उन फौजी भाइयों को मिलेगा जो 15 साल 17 साल में जो है रिटायर हो जाते हैं। उस टाइम पे जो रक्षा मंत्री थे आप सभी को पता है श्री मनोहर पर्रिकर जी, देखिए उन्होंने कई बार बोला है there is no VRS in defence services and so OROP will be applicable in the PMR। Last में देखिए मैं आपको एक आरटीआई का रिप्लाई भी बताऊंगा कि क्या रिप्लाई दिया गया है, जो भी आपको जरूर सुनना चाहिए। तो उन्होंने बोला कि PMR जैसा वर्ड है, जो वर्ड है वो कोई नहीं है यहाँ पर defence में, ORP will be applicable in PMR, PMR के लिए भी orop एप्लीकेबल होगी। और ये देखिए एक हमारे रक्षा मंत्री जी का बयान है, I want to differentiate between VRS for the proposed prospects and PMR in the interest of the army, Parrikar told in the TV interview. तो if the VRS is not applicable to armed forces then there is no question of retrospective impact. देखिए यहां पर साफ-साफ बताया गया था। अब देखिए हम चलते हैं यहाँ पर सार्जेंट इंग्लिश रंजन रिटायर्ड, उनकी तरफ से देखिए एक आरटीआई डाली गई मिनिस्ट्री ऑफ defence के लिए। उसमें उन्होंने कुछ सवाल पूछे। ये 10 सवाल हैं, मैं आपको बताऊंगा, फिर उनका क्या जवाब दिया गया वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। इन्होंने देखिए आरटीआई के अंदर सवाल पूछा। पहला सवाल था, please provide the true copy of type of retirement and type of classes of pension comes under those retirement. देखिए क्या साफ साफ टाइप ऑफ रिटायरमेंट, रिटायरमेंट की कितनी टाइप है और type of classes of pension, और पेंशन की क्या क्या क्लासेस हैं जो रिटायरमेंट आते हैं। दूसरा क्वेश्चन था, provide the certified copy definition of superannuation and VRS and under own request. इनकी डेफिनेशन मांगी गई, भाई वॉलंटियर रिटायरमेंट क्या है, अंडर ओन रिक्वेस्ट क्या है और सुपर एनुएशन क्या है। Provide the copy of word PMR originated from, ये PMR वर्ड जो है कहां से निकला इसके बारे में बताइए। फोर्थ पॉइंट था, PMR is a type of retirement of class of pension. PMR जो है रिटायरमेंट का प्रकार है या पेंशन की कोई क्लास है। इफ रिटायरमेंट का प्रकार है provide the copy, and pension है तो उसका भी यहां पर कॉपी मांगा गया था। And provide the condition to come under the PMR pension. उसके बाद में पांचवा क्वेश्चन था, provide the true copy of rules and restrictions under PME या PMR on request to debar from getting the retirement benefits. PMR और voluntary retirement criteria applicable for civil and defence क्या क्या है। सातवां पॉइंट था, provide the true copy condition criteria of granting the NOC. ये देखिए 8 9 10 पॉइंट जो थे एनओसी के रिगार्डिंग थे, यहाँ पर उन्होंने पूरा लिखा है बाकायदा, आप देख सकते हैं। अब इसका रिप्लाई आया है 19 मई 2023 को। अब इस रिप्लाई में देखिए आप देख सकते हैं एयर हेडक्वार्टर वायु भवन की तरफ से ये जो है जारी किया गया है और आप देख सकते हैं एक्स सार्जेंट इंग्लिश रंजन जी को नाम पर ये भेजा गया है आरटीआई का रिप्लाई। इस रिप्लाई में क्या बताया गया, देखिए इन्होंने रिप्लाई में पहला जो पैराग्राफ है उन्होंने बोला पैराग्राफ 1 जो पॉइंट 1 था उनका, उन्होंने बोला in case of airman discharge is issued by competent authority as per rule 15 of air force rule 1969, no information regarding classes of pension is held by the public this public authority. यानी हमारे पास ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है जिसमें हम क्लासेस ऑफ पेंशन को बारे में बता सकें। दूसरा पॉइंट जहां पर उन्होंने डेफिनेशन बोली थी भाई सुपर एनुएशन क्या है, तो देखिए सुपर एनुएशन के बारे में इन्होंने बताया कि भाई 57 साल की सर्विस करने के बाद में जो एयरफोर्स में होती है जब रिटायरमेंट होते हैं तो उसको सुपर एनुएशन बोलते हैं। लेकिन volunteer retirement does not pertain to airman, volunteer retirement जो है एयरमैन के लिए लागू नहीं है, यहां पर इन्होंने साफ साफ बता दिया गया है। पॉइंट नंबर 3, information sought vide these paragraph 3 to 5, जहां पर PMR का जिक्र किया गया था, paras have been sought from concerned directorates, they Intimated that no such information is held by them. देखिए इन्होंने जो कंसर्न डायरेक्टरेट्स थे उनसे पूछा कि भैया PMR के बारे में हमें कुछ बताओ, कहाँ से आया, क्या आया, तो इन्होंने बताया no such information is held by them, उनके पास भी इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है। पैराग्राफ 7 8 आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है एनओसी के रिगार्डिंग था, तो मैं देखिए उन पर नहीं जाऊंगा क्योंकि आज का मुद्दा जो हमारा है वो है PMR से रिलेटेड। तो देखिए इन सब चीज़ों में आप देख सकते हैं जितना भी हमने डाटा देखा उन सब डाटा से ये क्लियर होता है कि देखिए PMR हो, वॉलंटियर रिटायरमेंट हो, ये defence पर लागू ही नहीं होता है। जब पूछा गया तो उन्होंने कंसर्न डायरेक्टरेट से बात की एयरफोर्स की तरफ से, तो देखिए उनको जवाब मिला कि हमारे पास में इसके रिगार्डिंग कोई भी जानकारी नहीं है, यानी ऐसा वर्ड कोई उनके पास है ही नहीं। तो अपनी तरफ से PMR का क्राइटेरिया लगाकर क्यों उनको, उनके द्वारा जो मेहनत की गई, जो देश के लिए समर्पण किया गया, उसके नाम पर क्यों इनके साथ अन्याय किया जा रहा है। तो देखिए PMR एक वर्ड छोटा सा डाल के बहुत से ऐसे लाखों पूर्व सैनिक हैं जिनके साथ यहाँ पर इनजस्टिस किया जा रहा है। देखिए आज के वीडियो बनाने का मेन मकसद क्या था? मेन मकसद ये था कि जब मिनिस्ट्री ऑफ defence की तरफ से ही साफ-साफ बताया गया कि 7 नवंबर 2015 के बाद जो भी ऑन रिक्वेस्ट रिटायरमेंट आएंगे इन इन रूल के तहत उन सबको orop के बेनिफिट से वंचित रखा जाएगा। यानी ये लेटर 2017 का है, आप कहें 7 नवंबर 2015 का है तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए जैसे ही orop 1 की घोषणा होती है उसके तुरंत बाद ये लेटर जारी कर दिया जाता है। उस टाइम से लेके अब तक हम कुछ भी इसके ऊपर आवाज़ नहीं उठाए, यही वजह थी कि ये देखिए orop 2 में इतना बड़ा मुद्दा बन गया है। तो देखिए आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जितने भी देखिए ये लेटर्स जो वीडियो देख रहे हैं इस लेटर को देखिए शेयर कीजिए ताकि मैक्सिमम लोगों तक पहुंच सके। जब MOD की तरफ से ही ये लेटर जारी किया गया था, फिर आखिर इसमें बदलाव किस आधार पर किया गया है, क्योंकि ये लेटर ऑलरेडी है और पब्लिक डोमेन में भी अवेलेबल है। अगर ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं और जैसा मैंने आपको बताया एयरफोर्स की तरफ से भी जो रिप्लाई दिया गया उसमें क्लियर मेंशन है कि वॉलंटियर रिटायरमेंट, PMR, इनके जैसे कोई वर्ड्स जो हैं यहाँ पर किसी की भी डायरेक्टरेट के पास अवेलेबल नहीं है जो इनको डिफाइन कर सकें। जब इनकी डेफिनेशन नहीं है तो क्यों आप जब सर्विस करके जाते हैं वो किस वजह से जाते हैं, 15 साल 17 साल में जो रिटायर होते हैं क्यों होते हैं? क्योंकि सर्विस की रिक्वायरमेंट ये है कि वो जल्दी रिटायरमेंट हो, जो एज क्राइटेरिया है वो सर्विस डिसाइड करती है, तो उनको PMR कहना या वीआरएस कहना देखिए पूरी तरह से न्याय संगत नहीं है, पूरी तरह से ही गलत है। तो देखिए यहाँ पर इस वीडियो बनाने का पूरा मकसद जो है यही है कि आप लोगों के बीच में मैक्सिमम अवेयरनेस लाई जा सके और जो PMR हैं उनको भी न्याय दिया जा सके। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो देखिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें और लाइक भी तो ज़रूर करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।